आज मैं पनाने वाली हूँ बेसन की सब्जी यह जो सब्जी है जब कभी घर पे सब्जियां खतम हो जाती है या कुछ समझ में नहीं आता कि क्या कुछ अलग नया सा बनाए तो यह तब सब्जी आप बना सकते हैं बहुत ही सिंपल है और रसोई में जो समान रहता है हमारा हम आप बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं मुझे सब्जी बनाने के लिए जो समान चाहिए वह मैं निकाल लिया है और यह जो सारी चीज़े आपको दीख रही है यहां इसली हमारी किचन में मिल जाती है तो यहां पर मैंने लिया है आदा कटोर को सारी बनाट शेम है दो बड़े तो किन दूप प्यास सेटे दो बड़े नोगे अधर के लिया बनाटर कर दो चाहिए इस तरीके से लंबाएं में रहा हो घ्याता है और साथ हम लेंगे एक काटोरी अरदनिया इसकी चूंटिटी जाद ही रखिए गां उसे एक अच्छा यहां पर इज़ी टमाटर प्यास धनिया और बेसन तो हमेशा हमारी किचन में रहता ही है तो यह सारी चीज़े हैं इसी से हम आज की रेसिपी बनाने वाले हैं जो बिल्कु सिंपल भी है और फटार सफट से बन भी जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है तो टायी में दो चम्माच मस्टर घुल लिया थे जिसको हम शर्सो का तेल भी बोलते है तो यहां पर थोड़ा सामय जादा लिया है तो अगर आप मस्टर वाइल यूज नहीं करते हैं दो ज़र सब्सकाते है और यहां पर में अपने अपना पर दोश्या नहीं आप जो खाने म तो यहां पर आप हींग जरूर डाले और इसी में अब हम प्यास एड़ कर देते हैं अपना और यह वाला करचा में इसमें ले रही हूं क्योंकि इसको हम लिक्विट बनाने वाले हैं इसकी जो ग्रेवी रहेगी तो यह हिलाने में और सब्सक्राइब बनाने में इसी रहता है हुआ है। मैं यहां पर आप पेस्टे प्यास में धाक है तो मैं यहां पर प्यास में जो है यहां अटरका पेस्ट आप कर देंगे वाल यहां represented liters तो आप जावी शाफ बagu मैंत रहता है इसको ज़ता है चल आप पर एक अटा कूट करेंगे तो सब्सक्राइज चल अर यहां अब दिखा रहे हूं आपको गर्म मसाला है लाल मिश पॉडर है धनिया पॉडर है हल्दी और नमक जो है हमारे स्वात के नुसार है और बाकी जो मसाले है वो मैंने सब आधर चमची डाला है इसमें तो इस मसाले को जो है हम अच्छे से मिला लेते हैं क्योंकि आइल में जो मस एक मिनट हमने इसको मसाले के साथ पकाना है प्यास को तो एक मिनट बास इसमें हम डालेंगे टमाटर आप देख सकते हैं टमाटर मैंने मोटे पीसिस में कट किये हैं बारिक नहीं काटना है टमाटर हमने और टमाटर को जो है मसाले में अच्छे से मिला लेते हैं इस तरीके मृत्धा पानि नहीं लेना है सिर्फ थोड़ा सा जो अग्सानिम्हाइन मिक्स भी है से तोड़ा थी लिए इससे पकाएंगे लिए विरॉज़ाइं के उक नहीं तो इसको पानि यहां पनी टाले कि अवज़ाएं तो इसको दो मिनट हम इसे ही छोड़ेंगे जब तक कि यह मसाला जो है वह रहा हलका सा ओयल ना छोड़ दे तब तक हम अपना बेसन तयार कर लेते हैं तो देखिए जब तक मसाला बन रहा है मैंने यहां पर जो बेसन था हमारा उसका मैं घोल बना रही हूं और यह जो बबल्स दिख रहे हैं इसमे यह नहीं होने अगर आप चाहे तो इसको चम्मस से हा से जिसमे भी आपको अपना लगे उसमे आप बेसन को अच्छे से बड़े बावल में घोल कर इसका एक अच्छा सा समूध घोल तयार करना है तो अच्छे से फेट लेते हैं तो देखिए घोल हमारा तयार हो चुका है एक अधा कटोल आपको अच्छा था तो हमने इसमे एक गिलास पानी डालका घोल बनाया है और मसाला जो हमारा तयार हो गया आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया दिख रहा है एकदम से इसका जो कलर है वह भी बहुत अच्छा आया है और अब इस मसाले को हमने बिल्कुल इसको जो है ना नहीं पर हम आख है कि इसको हमने बिल्काणिया नहीं करिंए इसको स्मूथ है क्योंकि हम यहां पर यह इसको मोटे नो और कि यहाँ पर हमने इसकी तो यहां पर थोड़ा सा अड़कर डिए तै prove आं चाहिए कि मसाले के सारग अ dough इदैना यहां पर अभायते है कि मसाले के साहे तो उभलतेज में पार ओंप करें तो अधिक किसा सैंने हरा धनिया अज़कर जोड़ा चाहिए और गोल डालने के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से आपस में मिला देते हैं तो देखे इस तरीके से बहुत ही अराम से हम करेंगे और सारी चीज़ों को आपस मिक्स कर देते हैं अब यहां पर हम पानी याट करेंगे इसमें पानी डालने के बाद इसको जल्दी से मिलाते हैं ताकि इसमें लम्स ना बने वरना सबजी का स्वाद हो खराब हो जाता है तो इसलिए बड़ जल्दी से इसको अच्छे से मिला लेते हैं इस तरीके से और यहां पर पानी है देखें पानी हम अंदाजे से डालेंगे मेरा आधा कटोरी जो हमने यहां पर बेसन लिया था एक गिलास से हमने उसका गूल बनाया और जो कड़ाई है हम आधी कड़ाई से उपर इसमें पानी डाल रहे हैं क्योंकि बेसन जो है अभी पकेगा उबलेग तो उबालने में ही हमने इसको पकाना है तो इसकी कॉंटिटी थोड़ी कम हो जाएगी तो यहां पर अभी हम पानी जो है वो थोड़ा ज्यादा रखेंगे तो देखें बढ़िया से हमने इसको मिला दिया है यहां पर थोड़ा सा पानी मैं और एट कर रही हूं तो देखें सब्जी जो है हमारी बन चुकी है अब बस इसको उबाला बाकी है तो अब इसमें जब एक उबाल आ जाएगा तो आप गैस को कम कर दें और कम से कम 20-25 मिनट हमने इसको पकाना है बेशन कच्चा नहीं रहना चाहिए वरना बहुत नुकसान देता है तो इसको हम अब चैक तो देखा दे रहा है और कलर च呢 को देखंगे ऐ और क्रना आप तो यह जोद्ध कालडर देख सकते कहां तो अब गहां डेते हैं और इसमें फ्रेश हराधनिया अट कर देते हैं Carnegie के टानीशिंग के विए लिए टाली प्लाइश यांपर था या तो पासिए वगणा इस प्ले नारी में लोग शमय और देड़ खेटे आशब अधा CAN लूप happy के हlordया स्वйम, तो इस सबजी को आप असान जटosen जटपट पर ऊंधने चाल आये से कुम देऊ लगया है जब में बार एकन शणते में तो इस तरीके से आप सब्सक्राइब Hem to sort on the devils सचना पू की लिए सब्सक्राइब के प्राइब कीया साथ एको के ताकी इसका एक आप इंग यहा कुकीशक करने ही चोड़ी मां के लिए उस सब्सक्राइब। तो आप इस सब्सक्राइब कीज़ें वाइब कीज़ें इन बॉक्स में जरूर कीज़ेंगा, और यहां दिखाईब यहां जिसके वजह से और भी शुन्दा रहे हैं खाने में बहुत टेस्टी है तो आप भी такие सब्सक्राइब के- इन्바क सी नियुट्रों में बागस, कहा से रहे हुआ है और की सब्सक्राइया आप के शाख भी है पहले, ऑप सब्सक्राइब क्या लाइए, टेक है बेर रेक्र मेरी में यह किला रहां।